Hello guys, welcome to my channel. तो गाइस, मैं आज इस वीडियो में BSF tradesman का जो रिटन एग्जामिनेशन का रिजल्ट पेंडिंग में पड़ा हुआ है उसको लेकर कई सारे वीडियो में मेरा चैनल पे अपलोड कर दिया हो। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो मेरा चैनल विजिट करो और प्लेलिस्ट में जाकर BSF सर्च करो और BSF के हर एक वीडियो को देखो। तो मैं आज इस वीडियो में BSF tradesman का जो कट ऑफ है 2023 का वो कितने रहने वाला है सब कुछ एनालाइज करेंगे। यूआर कैंडिडेट के लिए कितना कट ऑफ जा सकता है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए कितना कट ऑफ जा सकता है, एससी कैंडिडेट के लिए कितना और एसटी कैंडिडेट के लिए कितना कट ऑफ जा सकता है और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के भी कितना कट ऑफ जा सकता है, इस वीडियो में कवर करेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ कि मैं मेरा चैनल में ऐसे जॉब रिलेटेड नोटिफिकेशन सबसे पहले अपलोड करता आ रहा हूँ। अगर आप लोग चाहो कि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाना चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को प्रेस भी कर सकते हो। और वीडियो को अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर करो और वीडियो को एक लाइक कर दो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को गूगल पर आना होगा। तो गूगल पर आना, आने के बाद आप लोगों को इधर एक सर्च ऑप्शन मिलेगा। आप लोगों को इधर सर्च करना है कि B S F sorry B S F B S F tradesman result 2023। मैं जैसे जैसे सर्च कर रहा हूँ आप भी वैसे सर्च करो। तो सर्च करने के बाद आप लोगों को सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आप लोगों को सेकंड वाली जो यूआरएल दिखेगा जो कि J K D S D dot O R G official website से निकाला गया था, तो आप लोग इस ऑफिशियल वेबसाइट में क्लिक करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आप लोग नीचे जाएंगे और जाकर इधर पहला जो ऑप्शन है BSF रिजल्ट, आप लोग इधर से अपना जो रिजल्ट का पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और बात करें कट ऑफ को लेकर तो सेकंड नंबर ऑप्शन पे आप लोग देख सकते हैं कि BSF cut off marks 2023। तो हम लोग इसमें क्लिक करेंगे। जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो इधर देख सकते हैं कि कट ऑफ, तो यूआर कैंडिडेट के लिए 75 से 80 जा सकता है जो कि मेल के लिए, और फीमेल के लिए 70 से 75 जा सकता है। उसके बाद गाइस बात करें ओबीसी कैंडिडेट की, जिसके लिए मेल कैंडिडेट के लिए 70 टू 75 कट ऑफ जा सकता है और 65 टू 70 फीमेल कैंडिडेट के लिए। और मैं आप लोगों को बोल देना चाहता हूँ कि ये जो कट ऑफ है वो टेंटेटिव कट ऑफ है, मतलब कुछ कट ऑफ बढ़ भी सकता है और डिक्रीज भी हो सकता है। मतलब मतलब कि मान लीजिए यूआर का कट ऑफ 70 से 80 इधर दिखा रहा है और जब पीडीएफ आ जाएगा तो उधर 80 से 85 होगा, ऐसा भी हो सकता है because ये टेंटेटिव है। उसके बाद गाइस बात करें आपका जो एससी कैंडिडेट के लिए, उसके लिए मेल के लिए 65 टू 70 आपका कट ऑफ रहने वाला है और फीमेल के लिए 60 टू 65 रहने वाला है। उसके बाद गाइस बात करें एसटी कैंडिडेट के लिए तो मेल के लिए 60 to 65 and female candidate के लिए 55 टू 60। और गाइस लास्ट एंड का कट ऑफ की बात करें तो वो है ई डब्ल्यू एस के लिए, जो कि मेल कैंडिडेट के लिए 72 से लेकर 77 तक और फीमेल कैंडिडेट के लिए 67 टू 72। और नॉर्थ ईस्ट रीजन कैंडिडेट के लिए हर एक कट ऑफ से लगभग 10 नंबर माइनस कर दो। मतलब कि जो कोई भी कैंडिडेट, मतलब अगर मान लो कोई कैंडिडेट त्रिपुरा से बिलोंग करता है तो और वो कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस है तो उसके लिए उसका जो कट ऑफ होने वाला है वो होने वाला है सिक्सटी टू सिक्सटी सेवन। उसके बाद मान लो कोई एक कैंडिडेट असम से बिलोंग करते हैं तो और वो यू आर कैंडिडेट है और मेल कैंडिडेट है तो उसके लिए उसका जो कट ऑफ रहने वाला है वो है सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी। ऐसे करके आप लोग समझ लेना। तो गाइज़ ये था BSF tradesman का जो कट ऑफ, उसको लेकर एक वीडियो। तो वीडियो को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलना। Thank you.